हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताओंगी कि इंस्टग्राम एकाउंड पर्मनेंटली डिलेट कैसे करते हैं तो चलिए सुरू करते हैं इस वीडियो को उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दे उसे वीडियो को लायक कर दे और नीचे कमेंट बॉक्स में जरूल बताए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी तो दोस्तों Instagram एक उन्ट डिलेट करने के लिए आपको सबसे पहले अपने फोन में Instagram एपको open कर लेना है फिर आपको अपनी profile में आ जाना है इसके बाद उपर में आपको 3 lens दीख रही होगी Simply हमें उस पर click कर लेना है फिर आपके सामने बहुत सारे options दीख रहे होंगे हमें यहां setting and privacy पर click कर लेना है इसके बाद आपको एक उन्ट पर click करना है फिर उसके बाद आपको नीचे एक option मिलेगा personal details का तो हमें इस पर click कर लेना है अब यहां पर आपको एक option मिलेगा account ownership and control का अब आपको इस पर click कर लेना है फिर आपको यहां deactivation और deletion पर click कर लेना है अब यहां पर आपको अपना instagram account दिखाए देगा तो हमें simply इस पर click कर लेना है फिर उसके बाद आपको दो option मिलेंगे अगर आप अपना icon deactivate करना चाहते हैं तो deactivate पी कर सकते हैं temporary पुररी लेकिन अगर आप अपना permanent icon delete करना चाहते हैं तो हमें नीचे वाले option को select कर लेना है फिर नीचे continue पर click करेंगे फिर दोस्तों आपसे यहां region पुछा जाएगा तो हमें यहां बहुत सारे regions दिख रहे हैं कि आप क्यों अपना icon delete करना चाहते हैं तो आप चाहिए तो इसमें से कोई भी reasons लेक कर सकते हैं अब मैं यहां एक reasons लेक कर लेती हूँ फिर आपको continue पर click करना है इसके बाद हमें दोबारा continue पर click करना है अब यहां पर आपको अपने Instagram का जो password है उसे इंटर कर लेना है लेकिन अगर आप password भूल गए हैं आपको पता नहीं है तो कैसे Instagram का password पता करते हैं इस topic पर मैंने पहले से वीडियो बना रखी है उस वीडियो का link इसी वीडियो की description box में आपको मिल जाएगी तो अब यहां पर मैं अपने password को इंटर कर देती हूँ password इंटर करने के बाद हमें continue पर click कर लेना है इसके बाद आपके सामने delete account का option आ जाएगा अब यहां पर आपको delete account पर click कर लेना है अब इसके बाद दोस्तों आपका जो Instagram account है permanently delete हो जाएगा लेकिन यहां पर आपको एक चीज का ध्यान रखना है अगर आप आज की date में अपने account delete करेंगे तो account delete होने में पूरे 30 दिन लगेंगे अब दुबारा आपको अपने account को login नहीं करना है 30 दिनों तक तो आपका account हमेशा के लिए delete हो जाएगा तो दोस्तों यह था Instagram account delete करने का एक simple सा process अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दे अच्छान को सब्सक्राइब करना ना भूले तो मिलते हैं अगली वीडियो में